हेलो दोस्तों, इस इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि uppsc 2020 की कट ऑफ कम क्यों रह सकती है। और इस बार ऐसे काफ़ी कारण बन रहे हैं, रीजंस बन रहे हैं कि इस बार की uppsc की कट ऑफ कम रहेगी। जी हाँ दोस्तों, कट ऑफ हम लोग एक वीडियो में देख चुके हैं, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो जाकर देखिए। देर ना करते हुए बात करते हैं सीधे सीधे कि कट ऑफ कम क्यों रहेगी। काफ़ी कारण हैं। पहला कारण तो यह है कि uppsc एग्ज़ाम हुआ था 4 अक्टूबर को और ज़्यादातर विद्यार्थी uppsc की प्रिपरेशन करते हैं और uppsc का एग्ज़ाम देते हैं। कारण यह है कि uppsc ने सिलेबस को सेम कर दिया है और क्वेश्चन भी इसी प्रकार के आने लगे हैं। तो जो uppsc का एग्ज़ाम विद्यार्थियों ने 4 अक्टूबर को दिया था, 4 अक्टूबर के बाद उन्हें 6 से 7 दिन ही मिले और इसमें उनका रिवीजन काफ़ी मुश्किल रहा। और विद्यार्थी uppsc के लिए प्रिपरेशन करते हैं और uppsc जून में होना था और इस बार यह एग्ज़ाम अक्टूबर में हुआ। तो विद्यार्थी uppsc की प्रिपरेशन करते रहे और uppsc पर टाइम नहीं दे पाए और रिवीजन भी नहीं दे पाए और दोनों एग्ज़ाम एक साथ हो गए। ये पहला कारण है। दूसरा कारण है कि less time for preparing uppsc। uppsc exam के लिए उन्हें प्रिपरेशन का टाइम उतना नहीं मिल पाया, उन्हें ना कोई ऑफलाइन कोचिंग मिल पाई। 7 से 8 महीनों से ऑफलाइन कोचिंग बंद हैं। दूसरी बात यह है कि ऑनलाइन कोचिंग इज़ सुइटेबल, लेकिन उतना उसका रिवीजन नहीं हो सकता है। और अभी पहली बार है ऑनलाइन कोचिंग का यह ट्रेंड है, तो इसके कुछ दुष्परिणाम भी सामने निकल कर आए हैं कि इसमें जो है विद्यार्थी रिवीजन नहीं उतना कर पाया और जो अंडर ग्रेजुएट विद्यार्थी हैं जिन्होंने अभी यूजी कोर्सेज कंप्लीट किए हैं उन्हें कोई कोचिंग नहीं मिल पाई, जिससे जिनका uppsc का पहला अटैम्प्ट था उन्हें प्रॉब्लम हुई। तो इसलिए पेपर की जो कट ऑफ है वो कम रह सकती है। दूसरी बात, रिवीजन लेस टाइम हो गया uppsc चार फोर्थ october exam. तो ये हम लोग देख चुके हैं कि 4 अक्टूबर को जो एग्ज़ाम हुआ था और अभी 11 अक्टूबर को आज uppsc का एग्ज़ाम हो गया, तो रिवीजन का टाइम नहीं मिला। दूसरी बात, due to COVID nineteen less students come to the centre to attend the test. इस बार जो फॉर्म अप्लाई हुए थे वो भी कम हुए थे, कारण था कोरोना के दौर में फॉर्म्स फिल हुए थे। दूसरी बात, अनसर्टेनिटी बनी हुई थी स्टूडेंट्स के मन में कि एग्ज़ाम कब होगा और यूपी uppsc का एग्ज़ाम भी नहीं हुआ था, यह अनसर्टेनिटी बनी हुई थी। और कोविड नाइन्टीन के कारण जो फॉर्म जिन बच्चों ने अप्लाई किया था उनमें से भी काफ़ी कम विद्यार्थी यह टेस्ट पेपर देने आए। uppsc का आप देखेंगे सेंटरों पर तो काफ़ी वैकेंसी रही, मतलब काफ़ी मतलब इस बार विद्यार्थियों की संख्या कम थी। और एक और कारण यह है कि सीट्स कम थी, तो सीट्स कम में तो कट ऑफ बढ़नी थी, लेकिन कम क्यों, इसका मैं आपको कारण बताता हूँ। सीट्स कम थी तो विद्यार्थियों ने अप्लाई कम किया और कोविड नाइन्टीन सिचुएशन में वो स्टूडेंट देने कम आए, मतलब टेस्ट देने भी कम मात्रा में आए। चौथा कारण था कि इस बार का जो पेपर था वो हार्ड था as compare to the last year. आप लोग पेपर को उठाकर देख भी सकते हैं। इस बार का पेपर ज़्यादातर थ्योरेटिकल और फिलोसफिकल पूछा गया, सीधे सीधे क्वेश्चन काफ़ी कम देखने को मिले जैसे कि इससे पहले देखने को मिलते थे। मतलब यूपीएससी में जैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वैसे क्वेश्चन उस टाइप के पूछे गए। जैसे कि current affairs का, current affairs इस बार का काफ़ी टफ पूछा गया। विद्यार्थियों को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हुई वो current affairs में हुई और पॉलिटी सेक्शन में हुई। पॉलिटी में जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें फिलोसफिकल क्वेश्चन पूछे गए, थ्योरेटिकल पूछे गए, सीधे सीधे क्वेश्चन कम देखने को मिले। और current affairs तो टफ था ही। और no studying schedule situation for students, no coaching since seventh to eighth months. हाँ, एक और बात, विद्यार्थी ज़्यादातर घर से ही प्रिपरेशन कर रहे थे और उनका वो शेड्यूल रूटीन नहीं बन पाया जो उनका इससे पहले एग्जामों में होता था। मतलब कि कोचिंग या रिवीजन या सुबह current affairs देख लेते थे तो एक अनसर्टेनिटी टाइप में रही और उनका पढ़ाई का शेड्यूल फिक्स नहीं हो पाया, जिस कारण से उन्हें प्रॉब्लम हुई पेपर में current affairs करने में, क्योंकि current affairs काफ़ी अब विस्तृत आने लगा है, डिटेल्ड आने लगा है और उसका रिवीजन नहीं हो पाया, क्योंकि जो ऑफलाइन कोचिंग थी, कोचिंग संस्थाएँ सात से आठ महीनों से बंद थीं और जो विद्यार्थी अंडर ग्रेजुएट जिनका इसी साल हुआ है वो भी काफ़ी विद्यार्थी सिलेक्ट होते हैं, तो उन्हें कोई कोचिंग ऐसी गाइडेंस नहीं मिल पाया, तो उनके लिए यह प्रॉब्लम हुई। नेक्स्ट है pupil has only online coaching, और उन लोगों ने ऑनलाइन कोचिंग का सहारा लिया और नेटवर्क प्रॉब्लम और सभी जगह यह उतनी रूटीन में नहीं आ पाई। और cut off in previous video, तो इससे पहले की वीडियो में हम लोग cutt off देख चुके हैं। तो कारण क्या है, कई कारण हैं। पहला तो यह है कि यूपीएससी एग्ज़ाम अभी चार october को हुआ और uppsc में ज़्यादातर विद्यार्थी यह एग्ज़ाम वो ही देते हैं जो uppsc एग्ज़ाम देते हैं, तो उन्हें रिवीजन का टाइम नहीं मिल पाया, जिनसे क्वेश्चन में फ़र्क पड़ेगा, चार से पाँच क्वेश्चन में उनका फ़र्क पड़ जाएगा और इससे cutt off आपकी कम रहेगी। लेस टाइम मिला प्रिपेयरिंग करने के लिए और रिवीजन नहीं हो पाया। कोविड नाइन्टीन सिचुएशन में स्टूडेंट्स कम आए पिछली बार की तुलना, पेपर भी हार्ड था, current affairs भी टफ था और पॉलिटी सेक्शन भी, लेकिन सीट्स भी कम थी, तो cutt off कम ही रहने की संभावना ऐसी बन रही है। क्योंकि जो विद्यार्थी से अभी चर्चा हुई है उसमें तो वो अभी तक यही कह रहे हैं कि पिछली बार से तो पेपर हार्ड था और cutt off कम ही रहेगी। ऐसा मानना है कि दो से चार नंबर तक cutt off कम ही रहेगी पिछली बार से, तो इस बार cutt off कम रहने की संभावना है। पिछली वीडियो में हम लोग देख चुके हैं cutt off, अगर आपने वो नहीं देखी तो जाकर देखिए और आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जल्दी हम पेपर का एनालिसिस भी पूरा आपको बताएंगे कि यह था पेपर, उसके लिए हम लोग अभी आंसर की देख रहे हैं। तो thanks for watching the video, thank you, but you can please subscribe the channel, subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें कि आपके कितने नंबर हो रहे हैं। आप कमेंट जरूर करें कि आपके कितने नंबर हो रहे हैं। Thanks for watching the video, thank you.